Welcome friends, जय भारत, जय Hindustan. This is Mayank Rajesh and you are watching Info and Study. Friends, in this video uh, we are going to discuss about the land measurement units during the Gupta period. ठीक है, बेसिकली आज का हमारा टॉपिक जो है लैंड मेजरमेंट यूनिट्स पे है और कुछ और जानकारियां भी हम ले लेंगे लैंड से रिलेटेड Gupta period में। ठीक है, बेसिकली Gupta period जो था, ठीक है, उसका जो टाइम पीरियड है वो अराउंड 300 एडी से लेकर 550 एडी तक माना जाता है। थोड़ा बहुत आपको किताबों में अंतर मिल सकता है, दो साल तीन साल का, ठीक है, दस साल का ऐसा अंतर थोड़ा सा आपको मिल सकता है, लेकिन अगर अराउंड देखें लगभग 300 एडी के आसपास शुरू होगा और 550 एडी के अराउंड वो खत्म हो जाएगा Gupta period. ठीक है, तो Gupta period में हमें जानना है कि भूमि मापने की इकाइयां या लैंड मेजरमेंट यूनिट्स कौन-कौन सी थी, इन इनको हमें जान लेना है। ठीक है, तो सबसे पहले देखिए हम थोड़ा भूमि के बारे में भी जान लेते हैं और ये देखिए Gupta period के बारे में हम जान लेते हैं कि Gupta period जो था उसका जो या गुप्त शासक जो थे उनका जो क्षेत्र था वो कहाँ तक था। तो अगर आप देखेंगे तो गुप्त शासकों का ये देखिए ये पूरा हिमालय वाला क्षेत्र तो ये था ही, हिमालय वाला क्षेत्र, ठीक है, हिमालय वाले क्षेत्र से लेकर ये देखिए ये यहाँ पर सौराष्ट्र राजस्थान लिए हुए, हाँ सौराष्ट्र ये विंध्य का यहाँ तक का एरिया ऐसे आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ तक का इस तरह का आप देखेंगे कि इस तरह का आपको मैप में मिलेगा, ये बंगाल उंगाल भी आ जाएगा इधर, ठीक है ना। तो ये पूरा एरिया जो है ये गुप्त गुप्तों का एरिया था, ठीक है ना, लगभग थोड़ा ये हिमालय इधर हो जाएगा, हाँ अगर देखें तो इधर हिमालय, फिर इधर विंध्य, इधर सौराष्ट्र, ठीक है, इधर बंगाल की तरफ बंगाल की खाड़ी भी आ जाती थी। तो ये पूरा एक तरह से देखें तो ये Gupta period में ये जो एरिया है ये कवर करते थे गुप्ता रूलर्स, ठीक है, ये गुप्ता रूलर्स। तो इस तरह से हमें ये नजर आता है मैप में हम देखेंगे तो, ठीक है। और इनका शासनकाल जो था वो 300 एडी से लेकर थ्री फाइव फिफ्टी एडी तक, 300 ईस्वी से लेकर 550 ईस्वी तक इनका शासनकाल चलता है। तो Gupta period में अगर लैंड की बात करें तो गुप्त अभिलेखों में, इस पर हम अभी आते हैं, ठीक है, कि कौन-कौन सी लैंड मेजरिंग यूनिट्स थी, इसको अभी हम देखेंगे। तो थोड़ा सा ये भी, ये भी जान लेते हैं कि गुप्त अभिलेखों में, गुप्ता इंस्क्रिप्शंस में आप देखेंगे कि जो टाइप्स ऑफ लैंड्स हैं, हाँ, लैंड के जो प्रकार हैं उनके बारे में कुछ दिया हुआ है, जैसे कि अगर एग्रीकल्चरल लैंड है, देखिए इस एग्रीकल्चरल लैंड है तो यानी कि खेती योग्य भूमि है तो उसको क्षेत्र कहा जाता था, ठीक है। vastu कहा जाता था रेजिडेंशियल भूमि को, रेजिडेंशियल भूमि है यानी कि निवास करने लायक, रहने लायक भूमि है तो रेजिडेंशियल। खिल या कहीं कहीं सील भी मिलेगा, ठीक है, लिखा हुआ, तो खिल या सील जो है ऐसी भूमि होती थी जो जोती नहीं जा सकती थी, यानी एग्रीकल्चर लायक नहीं थे। देखिए मैंने क्रॉस कर दिया है, ये एग्रीकल्चर लायक नहीं होती थी, यानी खेती लायक नहीं होती थी। Apharat जो भूमि होती थी वो Apharat कहते थे फॉरेस्ट लैंड या जंगल की भूमि को, और चारागाह या पैस्चर लैंड जो होता था वो एनिमल्स के लिए होता था। तो ये नाम अलग-अलग है, आपको अगर लिखना होगा तो लिख लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा देखिए जहां तक भूमि माप की इकाई का सवाल है जिस पे हमारा आज का वीडियो है, तो जनरली आपको देखने के लिए निवार्तन, हाँ Nivartana या निवार्तन मिलेगा, ये आप ध्यान रखिएगा। ये उसके अलावा अलग-अलग क्षेत्रों में आपको अलग-अलग भूमि माप की इकाई मिलेगी, खासकर बंगाल वाले क्षेत्र में। देखिए ये जितना है ना Kulyavapa, dronvapa, Patka या आढ़वाप, ये सब जो है ये आपको बंगाल वाले क्षेत्र में मिलते हैं। ये भी भूमि माप की इकाई है, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या है, ये तो निवार्तन एक आप जान लीजिए कि सामान्य तौर पर निवार्तन था, लेकिन जो ये Kulyavapa, dronvapa और ये आढ़वाप ये है क्या, ठीक है। देखिए कुल्य, कुल्य का मतलब क्या होता था उस समय, कुल्य, द्रोण और ये आढ़, ये जो होता था ना, जैसे कि यहां पर देखिए ये कुल्य हो गया, केवल कुल्य, फिर द्रोण, हाँ, या आढ़, ये इसका मतलब क्या था? इसका मतलब था ये, ये जो थे ना कुल्य, द्रोण, आढ़, ये सब सीड्स मेजरमेंट के यूनिट थे। सीड्स मेजरमेंट यानी बीजों के मेजरमेंट के यूनिट थे ये, ठीक है ना, समझ लीजिए। और ये बीजों के मेजरमेंट के यूनिट थे, जैसे कि एक कुल्य, एक कुल्य अगर मैं कह दूं, ये जो कुल्य है, कुल्या, एक कुल्य में कहा जाता था कि 81, 92 या 94 अराउंड हैंडफुल्स यानी मुट्ठी, ठीक है ना, बीज आता था। ये मेजरमेंट ये है। कुल्य जो है इक्यासी सौ बानवे या इक्यासी सौ चौरानवे मुट्ठी अगर बीज हो जाएगा तो उसको कहा जाएगा कुल्य। इसी तरह से 1024, 1024 हैंडफुल्स यानी 1024 मुट्ठी अगर बीज होता है तो उसको द्रोण कहा जाता था। ठीक है, इतना समझ लिए। तो मुट्ठी से मतलब है इसका, कुल्य का, द्रोण का, इसका मुट्ठी यानी हैंडफुल से मतलब है। तो ये, ये क्या होते थे, मुट्ठियों से मापा जाता था बीज, ठीक है ना, बीज का मेजरमेंट होता था। और वाप का मतलब देखिए दो शब्दों से बना है, कुल्यवाप, द्रोणवाप, आढ़वाप। तो ये वाप का मतलब या वापा इंग्लिश में कह लें, कुल्या और वापा। कुल्या का मतलब मुट्ठी, हैंडफुल, और वापा का मतलब एक्ट ऑफ थ्रोइंग, और आप कह सकते हैं एक्ट ऑफ स्कैटरिंग। यानी कि क्या स्कैटर करना है, बीजों को, सीड्स जो कुल्य है, जितनी मुट्ठी है, जैसे एक कुल्य में इक्यासी सौ बानवे मुट्ठी या हैंडफुल बीज हैं, सीड्स हैं, ठीक है ना, उनको जितने लैंड पे स्कैटर कर दिया गया तो उसको एक भूमि माप की इकाई बना दिया गया। जैसे मैं कहूं कि ये एक लैंड का टुकड़ा है, ये एक लैंड का टुकड़ा है, मैं कहता हूं ये एक लैंड का टुकड़ा है, मान लीजिए ये एक लैंड का टुकड़ा है और इस पर इक्यासी सौ बानवे मुट्ठी या हैंडफुल आपको बीज स्कैटर कर दिया जाता है। बीज मतलब इतने बीज की जरूरत होती है इतने लैंड के लिए, इक्यासी सौ बानवे मुट्ठी या इक्यासी सौ बानवे हैंडफुल्स, ठीक है ना। तो ये यानी कि एक कुल्य इक्यासी सौ बानवे का मतलब क्या हो गया, eight one nine two handfuls of seeds. तो इतने यानी एक कुल्य बीज इतने लैंड पर इसकी क्षमता है कि इस बीज को स्कैटर कर दिया जाएगा, ठीक है। तो ये एक यूनिट बन गया लैंड मेजरमेंट का, तो इतने को कह दिया गया Kulyavapa. अगर उसी तरह से देखिए कि अगर एक द्रोण बीज यानी कि दस सौ चौबीस, one zero two four handful अगर सीड्स जो हैं इस लैंड पे स्कैटर किया गया, यानी इस लैंड की कैपेसिटी है दस सौ चौबीस मुट्ठी बीज की, इस लैंड की कैपेसिटी है इक्यासी सौ बानवे मुट्ठी बीज की, यानी हैंडफुल ऑफ सीड्स, ठीक है। तो यानी एक कुल मुट्ठी की, एक कुल बीज की कैपेसिटी इस लैंड की है, और दस सौ चौबीस का मैंने बताया कि द्रोण, एक द्रोण होता था, तो यानी दस सौ चौबीस मुट्ठी या दस सौ चौबीस hand, one zero two four handful, handfuls of seeds, हाँ, यहां पर स्कैटर किया जा सकता है, तो इसको द्रोण वाप कहा गया, इसको Kulyavapa कहा गया। यानी कि इतने लैंड पर इतने कुल्य की सीड लग जाएगी तो ये Kulyavapa हो गया। इतने लैंड पर इतने द्रोण की सीड यानी कि बीज इस पे डाला जाएगा खेती के लिए, तो इसको कह दिया जाएगा dronvapa. तो आप ध्यान रखिएगा ये सब जो है कुल्य, द्रोण, ठीक है, आढ़, ये सब जो है ये बीज के मे-, को मेजर करते थे, सीड्स को मेजर करते थे। और वाप का मतलब होता था या वापा का मतलब होता था स्कैटरिंग, ठीक है, बीज को एक पर्टिकुलर एरिया में स्कैटर किया जाना था और उसी से ये निकल के आ गया Kulyavapa, dronvapa, ठीक है, आढ़वाप, ये सब बंगाल में थे। पाटक, पा, पाटक बहुत प्रचलित था बंगाल में, ध्यान दीजिएगा। तो ये सब आप ध्यान दीजिए सारे बंगाल में थे। निवार, Nivartana या Nivartana तो एक तरह से जनरल था, ठीक है। तो इसमें देखिए जो इंफॉर्मेशन मिलता है, निवार्तन के बारे में ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं मिलता, बस एक देता है कि ये जनरल है। कई बार ये एग्जाम में पूछा गया है और कि कौन सा चार ऑप्शन होगा और एक निवार्तन उसमें होगा कि कौन सा लैंड मेजरिंग यूनिट था, भूमि मापने की इकाई थी Gupta period में, तो आपका आंसर तो ये बन ही जाता है, बाकी कोई नहीं रहेगा तो, ठीक है। उसके अलावा आपको वन या 1.5 ये पूछेगा नहीं आपसे, लेकिन ये देखिए इससे आपको ये पता चल जाएगा कि एक Kulyavapa, ठीक है ना, वन Kulyavapa इक्वल टू एट dronvapa इक्वल टू थर्टी टू Adavapa, ऐसे मिलता है। इसका मतलब सीधा है कि सबसे बड़ी इकाई इसमें Kulyavapa, उसके बाद dronvapa, उसके बाद आढ़वाप। अगर यहां से देखें, इसको हटा दें, इसके बारे में हमें ज्यादा जानकारी नहीं मिलती, ठीक है, बस एक इसको याद रखना है आपको कि ये था। और ये इसके, ये सब बंगाल में मिलेंगे, सबसे ज्यादा प्रचलित बंगाल में पाटक था। अब देखिए यहां पर सबसे बड़ी यूनिट पाटक हो जाएगी, पी स्टैंड्स फॉर पाटक, पी सबसे बड़ी, उसके बाद कुल्य वाप, उसके बाद द्रोण वाप और सबसे छोटी आढ़वाप, ठीक है ना। तो इस तरह का सवाल एक बार आ चुका है यूजीसी नेट में, ठीक है ना, ये नेट में आ चुका है, तो ये आप यहां से आपको ध्यान रखना है। हो सकता है कभी पूछ भी दे यूपीएससी पीसीएस में, हालांकि यूपीएससी पीसीएस में इस तरह का सवाल आया नहीं है, लेकिन फिर भी आपको जानना चाहिए, तो इसलिए मैंने ये बता दिया। सबसे बड़ी यूनिट पाटक, उसके बाद Kulyavapa, उसके बाद dronvapa और उसके बाद Adavapa. ये लिखा ही मैंने इसलिए है ताकि आपको पता चल जाए कि सबसे बड़ी यूनिट Kulyavapa, उसके बाद dronvapa, उसके बाद Adavapa. तो अगर दे दे कि इंक्रीजिंग ऑर्डर, डिक्रीजिंग ऑर्डर, या सबसे बड़ी इसमें से यूनिट कौन सी थी, सबसे छोटी यूनिट कौन सी थी, या इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग ऑर्डर सजाने के लिए दे दे, ये आता है यूजीसी में सजाने के लिए दे दिया था, हाँ, कि बड़े से छोटे के क्रम में सजाएं, ठीक है, तो वो आप आसानी से कर लेंगे। तो ये आप ध्यान रखिए। ये एक बार फिर एग्रीकल्चर लैंड को क्षेत्र, रेजिडेंशियल निवास करने वाले जहां लोग रहते थे, हाँ, रहने लायक भूमि, vastu, एग्रीकल्चर जहां पे नहीं हो सकता, खिल या सिल, सिल भी कहीं मिल जाता है, फॉरेस्ट लैंड या जंगल के लैंड को Apharat, और एनिमल लैंड जहां एनिमल घास वास चढ़ते हैं उसको चारागाह लैंड, ये तो ऐसे भी आप जानते हैं। और यहां पर Nivartana एक जनरल आपको यूनिट मिलेगी। उसके अलावा ये बंगाल के एरिया में Kulyavapa, dronvapa, हाँ, Patka और Adavapa, ये सब मिलेगा। और सबसे बड़ी यूनिट इसमें इन चारों में Patka, उसके बाद Kulyavapa, उसके बाद dronvapa, उसके बाद Adavapa. सबसे बड़ी Patka और सबसे छोटी Adavapa, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। एक बार आप स्क्रीनशॉट ले लें। So this is the end of the video. Do like, share and subscribe. Take care, keep smiling. Jai Hind.